नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं थर्ड मार्च 2024 के बारे में। 3 मार्च 2024 का ये दिन आप सभी के जीवन में क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आज के दिन को अच्छा बनाने में आपकी मदद करेगी, क्या रहेगा आज का angelnumber और आज का अफर्मेशन, कैसे आज के इस दिन को और ज्यादा बेहतर बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के दिन में क्या कुछ विशेष है। देखिए, रविवार का दिन है और रविवार का दिन हमेशा थोड़ा सा रिलैक्स रहने का दिन होता है। रविवार के दिन में हम हमेशा चाहते हैं कि थोड़ा सा अपने आप पे ऊपर ध्यान दें, कोई पुराने रुके हुए काम है जो सप्ताह में नहीं कर पाए थे उसे करने की कोशिश करें और अपने आप को शांत रखने का प्रयास करें। तो आज डेफिनेटली आपके पास बहुत सारे मौके हैं बहुत सारी चीजें करने के और अपने दिन को और ज्यादा बेहतर बनाने के। सबसे पहले बात कर लेते हैं बर्थडेज के बारे में। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए डेफिनेटली बहुत ज्यादा अच्छा साल रहेगा, बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और इसी के साथ साथ आपके मन की इच्छाएं भी पूरी होते हुए नजर आएगी। अगर आप किसी भी तरह के एजुकेशन सेक्टर से जुड़े हुए हैं या किसी तरह की सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपके लिए ये साल काफी ज्यादा फेवरेबल रहेगा। उम्मीद करता हूं आप सभी अपने आने वाले साल को अच्छे से निकालने की कोशिश जरूर करें। अब बात कर लेते हैं यहां पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए बहुत ज्यादा अच्छा जाएगा। राशियों में यहां पर बात कर ली जाए तो मिथुन राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा है। नंबर्स में बात कर ली जाए नंबर 1, नंबर 4, नंबर 5 और नंबर 9 के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव दिन दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में A, B, I, K, M, N, L, V और जेड आप सभी को आज के दिन में अच्छे फायदे मिलते हुए दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं आज के दिन में क्या रहेगा आज का angelnumber और आज का अफर्मेशन। आज का angelnumber मन की खुशियों को दुगना करने का है। आज का जो angelnumber है ये तनाव को दूर करके आपको अपने आप के साथ कनेक्ट करने का नंबर है। इस वजह से आज के दिन में आप सभी को बहुत ध्यान से इस नंबर को रिकॉल करना है।
आप चाहें तो अपने सीधे हाथ पर इस नंबर को लिख भी सकते हैं और दिन में दो से तीन बार देखने की कोशिश करें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। नंबर है आज का one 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 six six six. ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव नंबर है। जब आप वन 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 को बोलेंगे तब आप अपने स्ट्रेस को रिलीज करेंगे, स्ट्रेस को दूर करेंगे, तनाव से मुक्त होंगे। और जब आप सिक्स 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 को बोलेंगे तब आप खुद ब खुद महसूस करेंगे कि एक अपने आप में पॉजिटिविटी, अपने आप में खुशी आपको फील हो रही है और आप बहुत ज़्यादा अच्छा महसूस कर रहे हैं। आज के दिन में जो अफर्मेशन रहेगा ये भी कुछ इसी तरह का है जो आपको बड़ा फायदा देता हुआ नजर आएगा। नोट कर लीजिएगा प्लीज, आज का अफर्मेशन आपको बोलना है I am happy and I am feeling happy. या जब ये जब आप बोलेंगे तो आप महसूस करेंगे कि कैसे आप खुद ब खुद अच्छा फील कर रहे हैं और कैसे आप अच्छा हैं। तो इसीलिए दोनों ही चीज़ें आप अपने आप को रियलाइज कराएं और अपने आप को और बेटर फील कराने की कोशिश ज़रूर करें। रविवार का दिन अगर मेडिटेशन नहीं किया तो फिर मज़ा नहीं आएगा, दिन में वो एनर्जी और ज़्यादा पावरफुल महसूस नहीं होगी। तो इस रविवार को और ज़्यादा पॉजिटिव बनाने के लिए आपको कौन सा मेडिटेशन करना है ये भी आप नोट कर लीजिए। जैसे मैंने कहा कि आज का ये दिन अपनी एनर्जीज को लेकर के पावरफुल करने का दिन है, अपने आप के साथ कनेक्शन बनाने का दिन है। इसीलिए आज के इस मेडिटेशन में भी हम अपने आप के साथ एक कनेक्शन बनाने की कोशिश जरूर करेंगे। क्या करनी है वो कोशिश नोट कर लीजिएगा प्लीज। आपको किसी ऐसी जगह बैठना है जहां पर आप थोड़ा सा रिलैक्स महसूस करें। आज आपको मेडिटेशन में लाल कलर का प्रयोग जरूर करना है, चाहे तो लाल टीका माथे पर लगा दीजिए या लाल कलर के वस्त्र पहन करके बैठ जाएं या लाल आसन बिछा करके उसके ऊपर आप बैठ जाएं तो भी चल जाएगा। इसके बाद आप धीरे-धीरे अपनी आंखें बंद करें और अपने सेंटर ऑफ द सोल को कनेक्ट करने की कोशिश करें, अपने पूरा ध्यान को वहां पर केंद्रित कर दीजिए। आसपास कोई आवाज ना आए, कोई डिस्टर्बेंस ना हो, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। और आप सभी क्या करिएगा, आप सभी जो मैंने angelnumber आपको बताया उसको ग्यारह बार रिकॉल करिएगा। इलेवन टाइम्स आप उस angelnumber को रिकॉल करिएगा और फिर देखिएगा कि कैसे आपकी सोल पावर आपके साथ कनेक्शन बनाती है, कैसे आप इस मेडिटेशन में अपने आप को और ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करते हैं और कैसे आपसे सारी चीज़ें जो गलत हैं वो दूर होते हुए नजर आती है। बहुत अच्छा प्रैक्टिकल है, करके देखिएगा और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बताइएगा कैसे आपको इसके परिणाम देखने को मिले और कितनी आपकी एनर्जी आपके साथ सपोर्टिव रही। उम्मीद करता हूं कि मेडिटेशन आपकी काफ़ी सारी परेशानियों को दूर करने में आपकी मदद करेगा। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा वैदिक Remedies आपको करना है जो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें तो समय रहेगा आज आपका दोपहर का तीन बजकर तीस मिनट, थ्री थर्टी से लेकर के फोर थर्टी के बीच का समय। इस समय में आप प्लान करें, आप आगे के भविष्य को लेकर के कोई भी योजनाएं बनाएं या अपने आप को खुश रखने का प्रयास करें, ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा।
आज रविवार का दिन है और रविवार के दिन में सबसे पहले अपने दिन की शुरुआत करें सूर्यदेव की आराधना के साथ। तांबे का पात्र लीजिएगा, उसमें जल भरिएगा और उसमें थोड़ा सा कुमकुम मिला दीजिएगा और उसके बाद सूर्यदेव की तरफ पूर्व दिशा ईस्ट डायरेक्शन में फेस करके ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए आप सूर्यदेव को जल अर्पित कर दीजिएगा। और कुछ सेकंड्स मौन रह करके सूर्यदेव की धूप अगर आप ले लें और ना भी धूप आए, अगर आपके वहां पे बिल्डिंग्स हैं, धूप नहीं आ पा रही है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जल चढ़ाने के पश्चात कुछ सेकंड्स मौन धारण करके वहीं पर खड़े रहिएगा और अपने आप को रिलैक्स करने की कोशिश करिएगा, अपने आप को खुश नसीब महसूस करने की कोशिश करिएगा कि आज अभी आपके लिए एक बहुत अच्छा मोमेंट यहाँ पर तैयार होने वाला है। जब आप वो फीलिंग महसूस करेंगे तो आप खुद ब खुद देखेंगे कि दिन और ज़्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में अपने घर के मुख्य द्वार पर सुबह के समय में एक घी का दिया, छोटा सा घी का दिया जरूर प्रज्वलित कर लीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अंदर से आप जब बाहर जाएं तब सीधे हाथ की तरफ ही दिया आप लगा दीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी ना देखने को मिले। आज के दिन में घर की साफ सफाई जरूर कर लीजिएगा, घर में किसी तरह की गंदगी ना रखें। आज कोई बुक जरूर रीड करें, अपनी पसंद की बुक को रीड करने की कोशिश करें और अपनी पसंद की कोई मूवी है या कोई सॉन्ग है या कोई आर्टिकल है वो पढ़ने का कोशिश करें जो आपको खुशी दे, आपको मोटिवेट करे। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। आज के दिन में अपने बड़ों का आशीर्वाद जरूर ले लीजिएगा, अपने बड़ों के साथ संबंध को अच्छा बनाने की कोशिश करिएगा, इससे भी आपको पॉजिटिविटी मिलेगी और आपके काम आसानी से बनते हुए नजर आएंगे। सो ओवरऑल ये संडे का दिन अपनी एनर्जी को रिफ्रेश करने का दिन है, अपने आप को मजबूत बनाने का दिन है और अपने दिन को अच्छा बनाने के लिए सारी जो रेमेडीज मैंने बताई है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेंगी। उम्मीद करता हूँ आप एक एक रेमेडी के साथ अपने आप को और ज़्यादा बैलेंस करते हुए नजर आएंगे और आपको पॉजिटिव फीलिंग मिलते हुए नजर आएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।